हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 9 फ़ोन में अगर आप लोगों का नेट नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 9 फ़ोन है, उसमें जो है नेट एकदम ही नहीं चल रहा है, यूट्यूब को ऑन कर रहे हो लेकिन यहाँ पर ऑफलाइन दिखा रहा है, फेसबुक में भी सेम है गाइस, ऑन करने पे भी ऑफलाइन दिखा रहा है, तो नेट अगर नहीं चल रहा है गाइस तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊँगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले जो है आप लोगों को ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस एरोप्लेन मोड का, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में जो है ये एरोप्लेन मोड ऑन होगा, ये ऑन रहने से भी आप लोगों का जो नेट है वो नहीं चलेगा, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर से इसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करने के बाद आपका जो नेट है वो चलने लग जाएगा। उसके नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन है डी एन डी का। अगर आपके फ़ोन में ये D N D mode on रहेगा तब भी जो है आप लोगों का नेट नहीं चलेगा। तो डी एन डी का guys full form do not disturb होता है, तो इसको जो है यहाँ पर से ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करते ही आपका जो नेट है अभी चलने लग जाएगा। तो यहाँ पर से आप लोग ये दो सेटिंग्स देख सकते हैं गाइस, देख के आप लोग इसको आप लोग बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद आपका नेट चलने लग जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है SIM cards and mobile networks का। तो इस SIM cards and mobile networks के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर के साइड में सिम वन और सिम टू। तो यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में दो सिम होंगे तो जिस भी सिम में आप लोगों का नेट नहीं चल रहा है आप लोगों को उस सिम पे कुछ इस तरीके से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एकदम नीचे की तरफ एक यूज़ वोल्टी का ऑप्शन है। अगर आपके फ़ोन में जो है ये यूज़ वोल्टी का ऑप्शन ऑफ रहेगा तब भी आप लोगों का नेट कभी-कभी नहीं चलता है। तो इस यूज़ वोल्टी के ऑप्शन को हमेशा ऑन करके ही रखिए। उसके ऊपर देख सकते हैं एक ऑप्शन है एक्सेस पॉइंट नेम्स का। तो इस एक्सेस पॉइंट नेम्स पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसको गाइस ए पी एन सेटिंग्स भी बोलते हैं गाइस, शॉर्ट फॉर्म में access point name A P N setting. तो उसके बाद नीचे देख सकते हैं एक रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस रीसेट के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर जो हमारा ए पी एन सेटिंग है वो यहाँ पर कम्प्लीटली रीसेट हो जाएगा। और रीसेट होने के बाद आपका जो नेट नहीं चल रहा था वो यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को फिर से सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का। तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिए और नीचे एक ऑप्शन मिलेगा guys reset WiFi mobile networks and Bluetooth का। तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए।
क्लिक करने के बाद देख सकते हैं एकदम नीचे रीसेट सेटिंग्स लिखा हुआ है। अगर हम यहाँ पर से रीसेट सेटिंग्स कर देंगे तो क्या क्या रीसेट होगा ये भी आप लोग जान लीजिए। ऊपर लिखा हुआ है, देख सकते हैं हमारा वाईफाई सेटिंग रीसेट हो जाएगा, मोबाइल डाटा सेटिंग रीसेट हो जाएगा और ब्लूटूथ सेटिंग्स भी रीसेट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इसलिए रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे और ओके पे भी क्लिक कर देंगे। ऐसा करने से हमारा जो ये नेटवर्क सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगा। नेटवर्क सेटिंग रीसेट होने के बाद आपका जो नेट नहीं चल रहा था वो भी प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं SIM card and mobile network का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन होगा डाटा कार्ड का। तो फिलहाल मेरे फ़ोन में जो है ये डाटा कार्ड का ऑप्शन ऑफ है क्योंकि मेरे सिम में, मेरे फ़ोन में जो है एक ही सिम लगा हुआ है। अगर आपके फ़ोन में गाइस दो सिम होंगे तो ये डाटा कार्ड का ऑप्शन आपके फ़ोन में ऑन होगा। तो यहाँ पर से आप लोगों को अच्छी तरीके से इसको देख लेना है गाइस कि ये डाटा कार्ड जो है किस सिम में सेट है। अगर आपके पास एक रिचार्ज नहीं है या जो डाटा है, डाटा भी नहीं है आपके दूसरे सिम में, अगर उस सिम में ये डाटा कार्ड सेट है तब भी जो है आप लोगों का नेट नहीं नहीं चलेगा। तो इसको एकदम अच्छी तरीके से देख लेना है गाइस। इसको कहाँ पर सेट करना है मैं आप ये भी बता देता हूँ आप लोगों को। इस पे वा, इसको वहाँ पर सेट करिए जिस सिम में आप लोगों का रिचार्ज और नेट हो। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर मैंने B S N B S N L का सिम है तो यहाँ पर मैं डाटा कार्ड को बी एस एन एल पे सेट कर दूंगा क्योंकि बी एस एन एल में मेरा रिचार्ज है। लेकिन अगर मैं इसको इस दो, दो नंबर वाले सिम में जिसमें मेरा रिचार्ज भी नहीं है, ऐसे ही सिम लगा हुआ है, इस पर सेट करके रखूँगा तो यहाँ पर मेरा नेट जो है वो नहीं चलेगा। ठीक है गाइस, तो ऐसे करके जो है आप लोग इसको सेट कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi 9 फ़ोन में अगर नेट नहीं चल रहा है तो आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।